हेलो अस्टुडेंट्स आज करेंट एलेक्टिसिटी का सात्मा कलास ले रहा हूं पुल्टेकनिक का फॉर्म भरने का आज लास्ट डेट था और चार बार बढ़ा चुका है गलत फाहमे में नहीं रहिएगा कि पुल्टेकनिक की पर इच्छा नहीं होगी कुछ अस्टुडें सीरीज कनेक्शन और पैरलल कनेक्शन रसिस्टेंस के बारे में बताये थे देखिए स्रेनी क्रम लिख दिया है समनांतर क्रम तो आरवन तथा आर्टु ये क्वेशन है आरवन तथा आर्टु स्रेनी क्रम में है यानि सीरीज कनेक्शन में है तो उसका इको भैलेंट रसिस् इन सीरीज कनेक्शन तो देखिए इस पूछा हुए प्वेसिन है कि अगर रवन और टू श्रेनी क्रम में हो स्रेनी क्रम में उसका कनेक्शन कर दिया जाए तो उसका एको भालेंट रशिस्टंस क्या होगा आपको च्वायश चार्ट हो देगा पहला मनलिया कि देदिया कि एक पेस्तर आपको जो हैसे दे देगा कि less than फिर जो हैसे आर रवन से लेस लेस डेन ऐसे लेसे आपको देदेगा तो अब आपको जो हैसे देखना है कि आप तो फे में जानते हैं स्कोथ बता चुक ஆ स बराबर क्या होता है R1 प्लस R2 स्रेनिक्रम में होता है तो मान करके चली मन लिया कि दो रसिस्टेंच लिजिए मन लिया कि एक हम ले लिए R1 के ले लिए दो ओम का आ इसको ले लिए हम तीन ओम का तो तीन अदू क्या हो गया पांच ओम हो गया तो पांच ओम जो हुआ वह RS का वहलू आया तो यह RS का वहलू जहाँ से देखिए पांच दू से भी बड़ा है और तीन से भी बड़ा है इसका मतलब कि इसका most suitable answer जो होगा वह RS is greater than R1 and R2 यानि दोनों जो individual resistance है जो ब्यक्तिगत परती रोध है R1 और R2 उन दोनों से जो है CRS यानि ecovalent resistance जो है से बड़ा होगा देखिए दू से भी बड़ा है पांच और तीन से भी बड़ा है पांच इसलिए जो है CRS is greater than R1 या R2 यानि यह से answer होगा अब देखिए R1, R2 समनांतर क्रम में है parallel connection में है तो parallel connection में है तो कहेगा कि इसका एक आरपी का मतलब ecovalent resistance in parallel connection तो parallel connection में जो है ecovalent resistance का मन जो है से क्या होगा आपका च्वाइस चार्ष्टो जो करेगा आरपी बराबर लिखेगा greater than R1 तो greater than R2 less than R1, less than R2 इस तरह से करेगा और एक ऐसा च्वाइस रहेगा कि आरपी का मन जो है से R1, R2 दोनों से less होगा तो यही जो है से most suitable choice होगा देखिए इसको समझ ही है मन लिया कि R1 को 2 ohm मान लिजिए यही वला और R2 जो है से 3 ohm मान लिजिए तो आरपी निका लिए तो आरपी बराबर क्या हम बताए थे इस बता चुके है कि product by sum यानि गुणा by जोड तो गुणा किजिए तो 2 गुणे 3 अब आई क्या किजिएगा 2 जोड 3 2 जोड 3 कर देजिएगा तो यह आगको आ गया क्या 6 बटे 5 आ गया तो 6 का मतलब 6 दूनी बार 1.2 आ गया दखिए तो यह जो है समतुली परतिरोद जो है से 1.2 ओम आ गया तो 1.2 ओम क्या है 2 से भी छोटा है और 3 से भी छोटा है इसका मतलब कि आरपी का मान जो है समतुली परतिरोद का मान जो है दोनो जो व्यक्तिगत परतिरोद है जिसको हम समनांतर क्रम में जोड़े हैं उन दोनों से जो हैसे आरपी का मन छोटा होगा देख लीजिए चेक कर लीजिए अब देखी अब जो हैसे बात आगया C1 and C2 लिखे हैं कंडेंसर के बात आगया है तो कंडेंसर में जो हम बताए थे तो कंडेंसर में क्या बताए थे तो कंडेंसर में बिल्कूल जो हैसा उल्टा होता है जैसे आर स्रीनिक रम में अगर जुड़ा हुआ है तो CS बराबर क्या होता है C1 into C2 अब बटा C1 plus C2 ऐसा होता है मन इसका उल्टा होता है ये स्रीनिक रम में है तो RS बराबर होता है R1 जोड़ R2 अगर दो condenser जो है दो capacitor अगर सिरेनी क्राम में जुड़ा हुआ है तो उसके लिए क्या हो जाता है तो CS बराबर C का मतलब की capacity of condenser तो CS का मान होता है कि product by sum यानि गुना by जोड यानि C1 into C2 बटा C1 जोड C2 इस तरह से होता है तो देखिए यह ऐसा आ गया और इसमें जो है से उल्टा चलेगा इसमें जब parallel connection में दो condenser है तो इसमें जो है सही को valent capacity क्या होगा तो CP बराबर है जाएगा C1 plus C2 है जाएगा तो just जो है से इसका उल्टा एंसर है जाएगा तो देखिए R1 is greater than R1 and R2 था तो C1 is less than इसमें हो जाएगा इसलिए यह choice होगा इसलिए कि इसका फर्मुला जो है से सिधा उल्टा हो जा रहा है आई अगर R1 और R2 समनांतर क्रम में है तो इको valent capacity यानि समतुले परतिरोथ जो हो जाएगा वह जो है से बैक्तिगत समतुल capacity जो हो जाएगा वह बैक्तिगत capacity इंडिविजुल capacity दोनों से ही जो है से बढ़ा होगा यही एक जांपूल आप ले सकते हैं फर्मुला उल्टा है तो result तो उल्टा होई जाएगा तो देखिए यही जो है समोश्ट सुटेबूल एंसर होगा अब आई यह बोल्ट मीटर के बारे में बता रहा है तो बोल्ट मीटर को कभी बोल्टा मीटर नहीं कहिएगा गलत हो जाएगा कुछ लोग जो हैसे बोल्ट मीटर को बोल्टा मीटर कह देते हैं नहीं हम देखते हम लिखें है भी ओ एल टी एमी टी ए और बोल्ट मीकर्त वी दूसरा चीज है घोलो concludes पहले जो है समा ने सुपहले उस्य स्माहोडon कि बोल्ट मीटर जो है से क्या मापता है क्या मेजर करता है तो यह जो है जो बोल्ट मीटर से इसा लग रहा है कि यह भोल्टेज मापता होगा लेकिन यह गलत हो जाएगा बोल्ट मीटर भोल्टेज नहीं मापता है भोल्टेज मापने वाला जो है से दूसरा है उसका नाम है कि अध्यों मीटर जो है से क्या पीडी यानि potential डिफ्रेंसि यानि विभवांतर मापता है न की वोल्टेज मापता है या बहुत से लोग जो है से गज़वण कर देते हैं कि बोल्ट मीटर देखा तो कि बोल्टेज मापता है गलत हो जाएगा बोल्ट मीटर बोल्टेज नहीं मापता है बलकि बिभुवांतर मापता है अचा से कौम विभुवांतर मापता है क्यों मनलिया की क्यों का अगर question कर दे उससे मनलिया की objective निकाल दे तो उसका कहिएगा कि चुकि उसका resistance हाई होता है जिसके चलते जो है से वह ऐकूरेट पीडी ऐकूरेट potential difference यानि विभुवांतर को नहीं आपता है बलकि आएकूरेट से कौम आपता है अब देखिए एक point bolt meter के बारे में ही बना रहे हैं की अधिक resistance का bolt meter अच्छा होता है अगर bolt meter का bolt meter का परतिरोध जो है से जितना अधिक होगा उतना अच्छा bolt meter होगा तो इसका मतलब है की अगर ideal voltmeter है यानि आदर्स voltmeter है तो उसका परतिरोध अनन्त हो जाएगा चुकि अधिक वाला अच्छा होता है तो आदर्स का मतलब कि अच्छा है तो आदर्स अगर है तो उसका परतिरोध तो क्या हो जाएगा परतिरोध आपको जो हैसे अनन्त तो हो जाएगा अब देखिए अगला को देखिए इसका point बना रहा है चालकता का मतलब होता है conductance तक किसको कहते हैं तक conductance आपको कहते हैं क्या resistance है reciprocal of resistance is called conductance यानि परतिरूध का विवत क्रम यानि उल्टा चालकता कहलाता है तो परतिरूध तो ideal बोल्ट मीटर के लिए क्या हो गया आपको अनन्थ हो गया तो देखिए परत्चालकता का मतलब 1 by R यानि 1 by infinity तो 1 में infinity से डिभाइड की जगत क्याता है 0 यानि आदर्स बोल्ट मीटर की चालकता सुनने होती है अच्छा या जो है से common question है या जो है से क्या general competition में भी पूई दिया जाता है कि बोल्ट मीटर किस क्रम में जुड़ा होता है तो बोल्ट मीटर जब भी जुड़ा रहेगा तो समनांतर क्रम में जुड़ा होता है बोल्ट मीटर के जैसे ही किसी से कोईशन किजेगा कि बोल्ट मीटर किस क्रम में जुड़ा होता है समनांतर क्रम अधिकांस्ता लोग जो है से उतर देही देंगे तो देखिए एक इस टाइब का कोईशन जो है से पूछ दिया गया है कि बोल्ट मीटर बनाया जाता है कैसे में जोड़ के बनाए जाता है तो देखिए हम बताए थे कि अगर bolt meter अच्छा है तो उसका resistance हाई होता है तो देखिए गैलवेनोग मीटर के स्रेनी करम में हाई resistance यानि उच परतीरोध जोड़ कर क्या बनाया जाता है bolt meter बनाया जाता है इसको ध्यान रखियेगा bolt meter को जोड़ा तो जाता है समनांतर क्रम में लेकिन बोल्ट मीटर बनाया जाता है कैसे तो गैलवेनो मीटर के स्रेनी क्रम में यानि सीरीज में हाई रसिस्टेंस यानि उच परती रोध जोड़कर बोल्ट मीटर बनाया जाता है अब इस पर जो है से कुछ नोमेरिकल्स रहेगा तो numericals में रहेगा कि मन लिया कि कोई voltmeter है उसका कुछ range है और उसके कहेगा कि इसके range को हमको बढ़ा कि इतना से इतना करना है तो कहेगा कि तो उसमें कितना ohm का center लगाना पड़ेगा इस type का question दिया जता है तो जिसे देखिए को question हम ले लिया है कि एक voltmeter का परती रूत मान लिया पांच हम है और उसके range को दो भोल्ट से 12 भोल्ट तक बढ़ाने के लिए कितना ohm का center लगाना होगा तो ऐसे आपसे पूछ देगा तो देखिए इसके लिए दो ठों हम फर्मूला दे दिये थे ऐसे ही सब सिध्ध किया जाता है जो 12 में है लेकिन यहां ध्यान रखिएगा भोल-technique में आपसे पूछा जाएगा आप पढ़े चाहे नहीं लेकिन पूछा जाएगा तो सबसे पहले जो हैसे यह ने निका लिएगा 3N के लिए हम क्या बता है B2 by B1 देखें new range by old range तो आपको जो हैसे range को क्या करना है 2 बोल्ट से 12 बोल्ट तक बढ़ाना है तो new range बटा old range लेकी आई है तो new range आपको कहां तक करना है 12 तक करना है 12 में छो से दूसरे भाग दे दीजिए तो दूसरे अगर भाग दे दीजेगा तो क्या जाएगा आपका छो आ गया अब इसके बाद इस बराबर देखिए तो इस बराबर हम क्या बताए हैं देखिए इसके लिए फर्मुला लेख दिये हैं G into N-1 तो G का मतलब होता है कि गैलिवेनो मीटर का परतिरोध जो आपका ओल्ड बोल्ड मीटर है उसका परतिरोध का सकते हैं तो परतिरोध का मान देखिए पांच ओम दिये हुए है तो पांच इंटो और क्या N-1 देखिए तो N का तमान निकाल जो कहा है 6 तो 6-1 तो यह 5 हो जाएगा तो पचपच यह क्या जाएगा 25 तो 25 ओम का रसिस्टेंस क्रिस करम में जोड़ना पड़ेगा तो 25 ओम का रसिस्टेंस जो है तो देखिए किस करम में जोड़ना पड़ेगा तो गैलवेनो मीटर के स्रेनी करम में यहाँ देखिए स्रेनी करम में हाई रसिस्टेंस जोड़कर बोल्ट मीटर बनाया जाता है यानि कि 25 ओम का परतिरोध जो है गैलवेनो मीटर के स्रेनिक क्रम में अगर जोड़ दें तो वह बोल्ट मीटर जो दो बोल्ट मापता था वह 12 बोल्ट मापने लगेगा उसका रेंज बढ़ जाएगा अब यह मन लिया यहां एक हम बोल्ट मीटर लगा दिये हैं आया में करेंट आपका है दो एम्पियर का है आया जो है से रसिस्टेंस है जो पांच ओम का है तो यहां से में करेंट दो एम्पियर का जा रहा है तो अब इससे कोशन कर दिया कि बोल्ट मीटर का सही पठन रिडिंग कि क्या होगा देखिए इसको लोग ऐसे बना लेगा भी बराबर आई यार बनाई येगा आई तो man दिये हुए है दो दो पांच तो दो इंटू पांच बराबर क्या आगया अगर 10 भोल्ट हम च्वाइस दिये हुए हैं तो 10 भोल्ट पमाप दीजिएगा जो गलत आपका हो जाएगा हम आपको क्या बताएगा कि बोल्ट मीटर जो है से कभी भी accurate भैलू को नहीं मापता है एकुरेट से कम भैलू को मापता है तो इसका मतलब कि 10 भोल्ट जो भैलू को म answer जो है से E होगा इसलिए कि यह जो है से accurate value से कम value मापता है यानि 10 भोल्ट जो ही माप लिया तो 10 भोल्ट से तो ही कम माप रहा है तो 10 भोल्ट से कम अगर माप रहा है तो इसका accurate मान जो है से 10 भोल्ट से क्या आजाएगा जादा आजाएगा इस तरह से जो है तो देखिए N बराबर क्या आपका आ गया B2 by B1 याद रखिएगा New Range by Old Range और इसके बाद जो है जो है S बराबर Gn to N-1 इतना उम का परती रोध किस क्रम में लगाना पड़ेगा तो स्रेनी क्रम में लगाना पड़ेगा और निम्न परती रोध जोड़ा जाता है या उँच परती रोध इसको भी ध्यान रखिएगा तो अगर बोल्ट मीडर बनाना है तो गैलवेनो मीडर के स्रेनी क्रम में कैसा परती रोध जोड़ेगे तो देखिए यहाँ पर हम दे दिया है हाई रसिस्टेंस जोड़ेगे मने उँच परती रोध को हम जोड़ेगे अश्रेनी क्रम में ही जोड़ेगे अब बोल्ट मीडर सर्किट के किस कनेक्शन में होता है तो बोल्ट मीडर वास्तों में सर्किट के किस कनेक्शन में होता है तो यह जो है समनांतर क्रम में होता है तो इस सारे question को जो है से आप ध्यान रखिए और जो है से इसके बाद हम बताने जा रहे हैं फिर बता रहे हैं हाँ तो आप देखिए यह meter के बारे में पढ़ाने जा रहा हूँ बोल्ड meter के बारे में जो है से काफी details दिये और यह meter के बारे में पढ़ा रहे हैं तो सबसे पहला question है कि यह meter जो है से क्या है तो यह तो क्या है आपका कि एक instrument है electrical instrument तो यह आई मापता है आई का मतलब कि current को मापता है ठीक है यह किस क्रम में जुड़ा होता है यह जो circuit के किस connection म में जुड़ा होता है तो यह स्तिरेनी क्रम में जुड़ा होता है अदिकांस्ता लोग इसका बता ही देगा च्छी option जो है से डेर लोग नहीं बतापाएगा कि यह meter बनाया जाता है कैसे तो दूँदखी यह meter आखिर बंता कैसे है यानि गैलवेनो मीटर से बिदु धारा की बहुत चोटी रासी मापी जाती है यानि कि बिदु धारा को गैलवेनो मीटर से मापा नहीं जाता है सिर्फ इसके उपस्थिती को बतलाता है कि यह करेंट को माप इसमें करेंट है या नहीं है कभी-कभी आप एलेक्टोनिक के दु परशन ठीक है इतना पिशन लेगा तो देखिए वह जो है से आपका गैलवेनो मीटर है गैलवेनो मीटर आई मापता है मतलब बिदुधारा की बड़ी राशी नहीं मापता है गैलवेनो मीटर बिदुधारा की छोटी रासिम आपता है और यह मीटर जो है यह बिदुधारा की बड़ी बड़ी रासिम आपता है तो देखिए हम क्या का रहे हैं कि गैलवेनो मीटर यह मीटर जो हैसे आखिर बनता कैसे है तो गैलिवेनो मीटर के समनांतर क्रम में Law Resistance, इसको ध्यान रखना है, यहीना बात पुछा जाएगा, लोर असीस्टेंस जोड़ कर, और किस क्रम में? ता यह समनांतर क्रम में Law Assistance जोड़ कर क्या बनाय जाता है? यह मीटर आपको बनाए जाता है अग गैलेवेनो मीटर खुद जो सर्कीट में जूड़ता कैसे है तो वह सिरेनरी करम में जूड़ा जाता है ध्यान रखिये गा अब देखिए कौम पर्तिरोध यानि लो रसिस्टेंस का जो एमीटर है तो low resistance का emitter जो है से अच्छा माना जाता है तो अगर low कहां से कहां तक चल सकते हैं तो 0 तक जा सकते हैं यानि ideal अगर emitter है तो ideal emitter का resistance जो है से आपका 0 हो जाएगा तो उसका conductance क्या हो जाएगा चलकता तो चलकता के बारे में हम आपको बता चुके हैं कि conductance क्या है तो reciprocal of resistance is called conductance यानि परतिरूद का बिवतक्रम यानि उसका उल्टा जो है सिचालकता कालाता है यानि उसको g से सुचित करते हैं देखिए g लिख दिया है तो g equal to 1 by 1 आग या तो 1 by 0 अगर 1 में आप 0 से भाग दीजेगा तो यहां देखिए infinity आजाएगा और देखिए इससे जो numericals पुछा जाएगा वहां मात्री इस दो फर्मूला पर अधारित रहेगा ऐसे ही दोनों 12 में है इसको सीध हम करते हैं 12 में लेकिन तो यहां पर आपको जो है यहां परतिरोध कीतना ओम का जोड़ेंगे तो यहां बरापर देखिए लिख दिये हैं अब देखिए को कोशन हम ले लिए कि एक एमीटर का परतिरोध जो है से 10 ओम है और उसका रेंज जो है से 2 एमपियर से 12 एमपियर तक बढ़ाना है मनें बनाना है हमको तो कितना ओम का संट उसमें लगाना पड़ेगा तो देखिए सबसे पहले तो यहन कामा निकालना पड़ेगा तो यहन यहां निकाल लीजिए तो यहन बराबर हम क्या बताएं है निव रेंज बाई वल्ड गेंज तो निव रेंज क्या है जो है से कितना उमका संट लगाएंगे ताकि यह एमिटर दो एमपियर से बारह एमपियर तक को जो है समापने लगे तो देखे तो यह बराबर क्या जी बाइन माइनस वन तो जी का मतलब होता है कि गैलवेनो मीटर या जो ओल्ड आपका ओल्ड एमिटर है उसका रसिस्टंस ह तो उसका रसिस्टंस हम देदी हैं देखे 10 है तो 10 दस लिख दीजी अब आई एन माइनस वन तो एन का मान क्या है चो आया है तो छो माइनस वन यानि 10 बाइ पांच बराबर क्या आ गया दो ओम दो ओम का परतिरोध जो है से अगर लगा देंगे तो इसके बाद जो है से 10 द वो एंपियर से 12 एंपियर तक हम आपने लेगा अब यहां भी आपका 24 क्या देदेगा कि दो ओम का जो परतिरोध हम लगाएंगे संट लगाएंगे तो उस्रेनी क्रम में लगाएंगे या समनांतर क्रम में लगाएंगे दोनों से आपका 24 रह गा है तो देखें यहाँ पर हम क्या लिखे हैं यहाँ पर हम लिख रहे हैं आपको कि निम्न परतिरोध यानि लोर असिस्टन्स गैलेवेनो मीटर के समनांतर क्रम में निम्न परतिरोध जोड़कर बनाया जाता है उसको एमीटर को तो यानि दो उम का परतिरोध जो है इसको समनांत तरक्रम में अगर हम लगाएंगे तो यह जो एमीटर था जो पहले दो एम्पियर माप रहा था यह 12 एम्पियर तक मापने वाला एमीटर बन जाएगा इसी कोशन को दूसरे तरह से हम पूछ रहा हैं देखिए ऐसे कह रहे हैं सेम कोशन है लेकिन दूसरे पूछने का तरीका तक बढ़ाना है तो कितना उम का संट लगाना पड़ेगा उसमें तब देखिए इसलिए इसको भी अगर निकालिएगा तो इसका भी एसका मान क्या आएगा इसका मान आपका दो ओम ही आएगा स्यम कोश्चन है सिर्फ पुछने का तरीका दूसर है अब देखिए अब यहाँ पर हम बता रहे हैं आपको आएक्स नो की किरिया लिख दिया है हिंदी में अंग्रेजी में जारा ध्यान दियेगा आएक्सन ओफ पॉइंट नोकों की किरिया तो नोकों की किरिया के बारे में जैसे हम बता रहे हैं कि मानलिया की बरसाद के दिनों में जो ठनका उनका गिरता है तड़ित जो गिरता है तड़ित जंचा होता है तो देखिएगा कि नुकिला नुकिला जो तड़ित चालक लगाया जाता है लाइटनिंग कंड़क्टर जो लगाया जाता है तो उपर में नूकीला उसको बनाया जाता है या देखिएगा कि तार वेगा रहे के पेंड पर जादा गिरेगा जो नूकीला है तो आखिर उस पर ही क्यों गिरता है सबसे पहले ही समझे कि आदर्स तड़ीत चालक यानि आइडियल लाइटनी कंड़क्टर जो है वो किसका बना होता है मन क किसीच का बना होना चाहिए तो वह जो है से कॉपर का बना होना चाहिए सबसे पहले किस ने बनाया था फ्रैंकलीन बनाया था इसको भी द्यान रखिए और इसके बाद थोड़ा साही समझे कि आखिर नूक जो है नूक की क्रिया एक्शन और पॉइंड जो है तो यह जो है स लिया कि तड़ी तजंज़ा तड़ी तजंज़ा वाकास में हुआ तदझी ऑपस के जो येश है वह आइनाइज हो गया व चार्ज हो गया तदेखिए उस पर आवेस अ गया तो वह ऐलेक्टिक फिल्ट पैदा हो गया तजbeneफ बराबर E तो ये बराबर एकी वागे है, अब देखी इ बराबर है σीगमा बाई एपसिलन, तो सीगमा बाई एपसिलन है तो सीगमा का मतलब होता हैamarफेस चार्ज डेंसिटी तो देखी यह जो हैशे आपका कुलं स्थिवरं है कि E बराबर एलáriaक्टिक फिल्ड बराबर सीगमा बाई ए जीगमा है यानि की सत्ह आवेश है सत्ह आवेश घनत सर्फेस चार्ज डेंसीटी देखिए कि किसको कहते हैं क्यूं कंहें का मतलब है कि यह अग्या dancers kalt ragd 시 dias तक कौने का मतलब है कि आप देख हैं हैं स्र जबन देरिया गया है कि क्ञिफ रहे जीज जो है से तड़ित को क्यों खिच लेता है तो देखिए अगर मान लिया कि नुकिला है जैसे देखिए एक हम ऐसा बना रहे हैं एक जो हैसे समझे कि कोई चीज का पता है तो देखिए यहां पर नुकिला है यहां नुकिला नहीं है तो देखिए यहां अगर नुकिला है तो यह यह कम हो गया, तो यह आपका कम हो गया, तो अगर कम हो गया, तो surface charge density क्या हो जाएगा, देखिए Q में यह से divide करना है, तो sigma का मान जो हो गया, sigma का मान बढ़ा होगा, बढ़ा जाएगा, अगर sigma का मान बढ़ा होगा, तो देखिए, electric field intensity का मान बढ़ा होगा, इसका मतलब है कि ये फका मन क्या जाएगा यानि force of attraction जो है से बड़ा हो जाएगा जब फोर्स of attraction बड़ा हो जाएगा तो आप समझ सकते हैं कि नुकिला चीज तड़ित को खिचेगा या नहीं इसलिए जो है से उसी पर गिरता है तो देखिए ये तड़ी cutting बना होना चाहिए पना होना चाहिए आपका copper का बना होना चाहिए कौन से बनाया था अब देखिये generator के बार में थोड़ा दे रहा आप ऐसे पढ़ चुके हैं लेकिन फिर भी कुछ समझे देखिए जनरेटर जनीत्र हिंदी में लिख दिया हैं तो सबसे पहले इसको पुछेगा कि यह किस सिधान्त पर काम करता है तो सबसे पहले आपको बताना देखिए लिख दिया है बिदू चुम की प्रेरन बिदू को ही alternator कहा जाता है तो देखिए इसमें जो है से इसके construction में क्या होता है कि ring जो है से पूरा दोठो ring रहेगा यह R1 ring है एक R2 ring है जो देखिए पूरा ring है तो इसको पूछा जाता है आद दूसरा को कहा जाता है dynamo, dynamo का मतलब आप समझेगा DC generator यानि DC janitr लिख दिया है हिंदी में तो इसमें जो इस ring था इस बिभाक्त वले लिख दिया है हिंदी में बिभाक्त वले का मतलब हो गया split ring यानि कि इसमें ring जो होता है तोड़ा हुआ रहता है देखिए एके ring है जो तोड़ा है यह अलग अलग दो थवर रिंग है तो इसको कहा जाता है आपको commutator commutator इसको कहा जाता है तो ठीक है इसके बारे में जो हैसे अच्छा easy आया था एक जहारकाणड पोल टेकनिक में आपको आया था कि dynamo जो हैसे किस ने बनाया था तो डैनेमो किस ने बनाया था तो याद रखिएगा कि डैनेमो को जो है से फैराडे ने बनाया था फैराडे दिखे लिख दिया है इसका इन्भेंटर कौन था फैराडे अब दिखिए अब जो है से एक 12 का ला रहा है बेंडी ग्राफ जनरेटर वांडी ग्राफ जनरेटर वा यह देखिए पैदा लिख दिए हैं यह मैंने 520 कितना करता है तो यह से सबुभ जनरेटर जैसा नहीं समझेंzkिए कि चोटा मोटा जनरेटर यह दो लाक भूल्ट यानि कहने का मतलब है कि मिलियन भूल्ट यह पैदा ही करता है ता इस तरह का इस जनरेटर है और इसके बाद जो है से यह किस सिधान्त पर काम करता है तो इसके बारे में जो है से देखिए हमें यहां पर आपको जो है से लिख रहे हैं इसको ध्यान देजिए कि यहां पर हम देखिए लिख रहे हैं कि यह जो है से तीन सिधान्त पर काम करता है देखिए इस जनरेटर के बारे में हम बता कुछ के हैं तो उस जैनरेटर के बारे में क्या बताए थे कि या विदू छुम की प्रियरन करकाम करता है लेकिन einडी ग्राफ जैनरेटर जो है से या है आपको किसी सिधानत परकाम करता है थो देखेळें इस में जो है सीधानत आपका लिख रहे हैं वांडी ग्राफ जनरेटर के लिए देखिएगा तो यह ज़िए पहला पॉइंट इसका दे रहे हैं कि आएक्शन ओफ पॉइंट यानि नोकी की किरिया पराधारित है एक्शन ओफ वाइंट नोकी की किरिया क्या है या हम समझाये थे दूसरा जो है से क्या काम करता है इसको लिख दिये है इंड़ेग्शन तो आज इतना ही तक रखार बढ़ाएं और अगला जो वीडियो हम लाएंगे वाँ मैगनेटिज में पर लाएंगे, मैगनेटीजम के बारे में एक लाइन भी नहीं बोले हैं, और इसको जो है से अच्छा लगे तो इसको सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, सेंड कीजिए, बेल आइकोन का बटन दबाईए, और इस तरह से जो है से इतना परही क्लास खत्म कर रहा है दने बाद